कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, इसे सच साबित कर दिखाया है Raipur के देवश्री भोयर ने। देवश्री बचपन से ही नेत्रहीन है। देवश्री को पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय का छब्बीसवां दीक्षांत समारोह में PhD की उपाधि मिली है। देवश्री के PhD तक का सफर कैसा रहा, इसको लेकर बातचीत की हमारी सहयोगी तनु वर्मा ने।
कहते हैं कि अगर मन में कुछ करने की चाह हो तो कोई भी परेशानी सफलता पाने से रोक नहीं सकती, जिसका जीता जागता उदाहरण है राजधानी Raipur की देवश्री भोयर। बता दें कि Chhattisgarh के पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय का 26वां दीक्षांत समारोह कल आयोजित हुआ है, जिसमें देवश्री भोयर को PhD की उपाधि मिली है। देवश्री बचपन से ही नेत्रहीन है। देवश्री इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, तो उनसे ही जानते हैं कि उनका PhD तक का जो सफ़र है वो कितना चुनौती भरा रहा। तो देवश्री, भारतीय राजनीति में अटल बिहारी वाजपेयी के योगदान पर आपने PhD किया है, तो PhD के लिए आपने इसको ही क्यों चुना?
भारतीय राजनीति में मैंने जो अटल बिहारी वाजपेयी पे जो PhD की है, मैंने इसलिए चुना क्योंकि वो व्यक्ति ऐसे थे, बुद्धि मतलब व्यक्तित्व बुद्धि के धनी थे और उनके मन में किसी के प्रति, चाहे वो पार्टी हो चाहे कोई भी हो, किसी के प्रति उन उनमें बुरा विचार नहीं था। वो गरीबों के लिए हमेशा तत्पर रहते थे, खड़े हुआ करते थे और जो आज की जो जन धन योजना चल रही है वो उन्हीं के नाम पर उन्हीं की देन है। तो हम ये कह सकते हैं, चाहे वो सदन में रहे, बाहर रहे हो, चाहे सदन के अंदर रहे हो, सबके लिए एक समान व्यवहार करते थे और वो ऐसे व्यक्तित्व के धनी थे कि उनके लिए कोई कुछ नहीं कह सकता।
आपका PhD तक का जो सफ़र है देवश्री, वो कितना चुनौतीपूर्ण रहा है?
बताएं, बता दें कि जो मेरी स्कूली शिक्षा हुई है, प्रेरणा हॉस्टल में मैं रहकर पाँचवीं तक ब्लाइंड स्कूल में की हूँ, फिर सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक के नॉर्मल स्कूल जहाँ पे थर्टी वन महर्षि दयानंद में स्कूल है वहाँ से की हूँ। और कॉलेज मैंने जो बीए की एमए तक की पढ़ाई डिग्री गर्ल्स में कालीबाड़ी Raipur से की हूँ। और जो PhD का सपना मेरे पिताजी का भी था और मेरा भी था, तो कोई ऐसी चुनौतियों का सामना नहीं करना पड़ा, क्योंकि चुनौतियाँ भी आई हैं तो उन्होंने दरकरार किया।
आपकी फ्यूचर प्लानिंग क्या है, आगे आप और क्या करना चाहती हैं?
मेरी फ्यूचर प्लानिंग तो यही है कि मैं आगे भी प्रोफेसर पद में ही रहूँगी। अभी भी धमधा गवर्नमेंट गवर्नमेंट कॉलेज धमधा में अभी असिस्टेंट प्रोफेसर राजनीति विज्ञान में पढ़ा रही हूँ अडाप्ट पे, और आगे मतलब मैं रेगुलर के पोस्ट पे पढ़ाना चाहती हूँ।
नेत्रहीन होने के बाद भी देवश्री ने कभी हार नहीं मानी और इस मुकाम को हासिल किया है। कैमरामैन इमरान कुरैशी के साथ तनु वर्मा, News18 Chhattisgarh.